G20 G20 में 19 देश और यूरोपीय यूनियन का एक समूह होता है, जो विश्व की कुल जीडीपी का करीब पचासी परसेंट हिस्सेदार होता है। इसमें G20 के राष्ट्रीय अध्यक्ष हिस्सा लेते हैं और G20 का मुद्दा होता है विश्व के वित्तीय स्थिरता को बनाए रखना। इस वर्ष G20 की अध्यक्षता भारत कर रहा है, जिसका आयोजन 9-10 सितंबर को दिल्ली में किया जाएगा। नमस्कार, मैं राजकमल। आज हम जानेंगे G20 के बारे में। G20 क्या है, G20 कैसे काम करता है, G20 का गठन क्यों किया गया। इसके लिए हमें कुछ पीछे, कुछ वर्ष पीछे जाना पड़ेगा। उन्नीस सौ संतानवे में उन्नीस सौ संतानवे में एशिया के कुछ देशों में आर्थिक मंदी आती है। आर्थिक तौर पर कई देश प्रभावित होते हैं, जैसे Malaysia, Indonesia, Thailand, Thailand, South Korea जैसे देश हैं जो काफ़ी प्रभावित होते हैं। इसमें Indonesia Indonesia, Thailand, South Korea देश जो काफ़ी आर्थिक तौर पर प्रभावित होते हैं, इन्हें आईएमएफ के तौर पर आर्थिक सहयोग दिया जाता है, जो उन्नीस सौ निन्यानवे आते आते उनकी आर्थिक स्थिति में धीरे धीरे सुधार होने लगता है। इसे आर्थिक मंदी का प्रभाव कुछ विश्व के अन्य देशों पर भी पड़ता है, जिससे विकसित देश ये निर्धारित करते हैं कि कुछ विकस विकासशील या आर्थिक तौर पर कमज़ोर देशों को साथ लेकर के क्यों ना एक समूह बनाया जाए जो विश्व की अर्थव्यवस्था का सही मूल्यांकन कर सके। इसी आधार पर विकासशील और विकसित देशों को साथ लेकर के G20 का गठन किया गया। अब हम ये जानते हैं ये G20 कहाँ से आता है। G20 G7 से आता है। G7 G7 विकसित और आर्थिक तौर पर मजबूत देशों का एक समूह है, जिसकी स्थापना 1975 में की जाती है। 1975 में ये G6 होता है क्योंकि इसमें छह देश होते हैं, America, Britain, Germany, France, Japan और इटली। 1976 में इसकी बैठक होती है जिसमें कनाडा को भी शामिल कर लिया जाता है। इनकी लगातार बैठक होती है जिसमें उन्नीस सौ संतानवे में रसिया को भी इस ग्रुप में शामिल कर लिया जाता है, जिससे ये जी एट हो जाते हैं क्योंकि इसमें अब कुल आठ देश हो जाते हैं। 2014 आते आते रसिया क्रीमिया पर आक्रमण कर उसे कब्जा कर लेता है, जिसकी वजह से जी एट के बाकी सदस्य मिल करके उसे ग्रुप से बाहर निकाल देते हैं। अब इसमें सात देश बचते हैं, इसलिए अब इसे जी सेवन कहा जाता है। यही जी सेवन अपने साथ कुछ विकासशील या आर्थिक तौर पर कमजोर देशों को साथ लेकर के G20 का गठन करता है। G20 की पहली बैठक उन्नीस सौ निन्यानवे दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में जर्मनी के बर्लिन में होती है, जिसमें G20 के वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर हिस्सा लेते हैं और विश्व की अर्थव्यवस्था पर विचार विमर्श करते हैं।
ये बैठक 2007 तक लगातार हर वर्ष तक आयोजित होती थी, लेकिन 2007-8 में विश्व की अर्थव्यवस्था आर्थिक मंदी आने के कारण यह निर्णय लिया गया कि अब ये सम्मेलन, शिखर सम्मेलन में G20 के राष्ट्रीय अध्यक्ष हिस्सा लेंगे, उनकी उपस्थिति में यह आयोजित शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। 2008 में अमेरिका की अध्यक्षता में ये एक शिखर सम्मेलन वॉशिंगटन में आयोजित की जाती है। यह पहला शिखर सम्मेलन था जिसमें G20 के सारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हिस्सा लेते हैं। इस सम्मेलन में कुछ देशों को अतिथि के तौर पर भी आमंत्रित किया जाता है, जैसे इस वर्ष Bangladesh, Egypt, Singapore, UAE, Oman, Netherland, Spain को अतिथि के तौर पर शामिल किया गया है। ये जानना भी जरूरी है कि स्पेन एक परमानेंट अतिथि के तौर पर हर वर्ष इस शिखर सम्मेलन में भाग लेता है। शिखर सम्मेलन के लिए एक साल पहले से ही उनके एजेंडों पर काम शुरू हो जाता है। उनके एजेंडों के लिए दो अलग-अलग बैठकें होती हैं, एक वित्तीय बैठक होता है और दूसरा शेरपा बैठक। वित्तीय बैठक में G20 देशों के वित्त मंत्री और कि उनके केंद्रीय बैंकों के गवर्नर हिस्सा लेते हैं और अगले होने वाले शिखर सम्मेलन के लिए क्या आर्थिक मुद्दे होंगे इस पर विचार विमर्श करते हैं। शेरपा बैठक, शेरपा G20 के राष्ट्र अध्यक्षों के द्वारा नियुक्त किए गए प्रतिनिधि को कहा जाता है। ये प्रतिनिधि, इन प्रतिनिधियों की यानी इन शेरपाओं की अलग अपनी बैठक होती है जिसमें ये निर्धारित किया जाता है कि आने वाले शिखर सम्मेलन में कौन-कौन से मुद्दे होने चाहिए। जैसे भारत के शेरपा के तौर पर अमिताभ कांत को नियुक्त किया गया है। अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ भी रह चुके हैं। इस वर्ष भारत इस G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहा है। शिखर सम्मेलन का आयोजन दिल्ली के प्रगति मैदान के भारत मंडपम में 9-10 सितंबर को किया जाएगा। भारत वसुधैव कुटुंबकम, one nation one one earth one nation one future के थीम पर यह पूरा सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। भारत का कार्यकाल <clears throat> 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक रहेगा। भारत का G20 में अब तक का सफ़र सफलता की ओर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। भारत को इस G20 शिखर सम्मेलन से क्या हासिल होता है, इसे जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए। हमारा ये, हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें प्रोत्साहन मिले और हम आपके लिए और नई-नई जानकारी लेकर आएँ। नई अपडेट के लिए बेल आइकन जरूर दबा जरूर दबाएं। नमस्कार, धन्यवाद।